नमस्कार दोस्तों, मूव मीडिया में आपका स्वागत है आज IPL का पांचवा मुकाबला चेनने के चेपक स्टेडियम में खेला जाएगा मुकाबला डिफेंडिंग जैंपियन मुंबई डियन्स और दो बार की चैंपियन कॉलकाता नाइट राइडर्स के बीच होगा देखा जाए तो मुंबई का IPL में कॉलकाता के खिलाफ पलड़ा भारी रहा है दोनों टीमोंने कुल 27 मैच अभी तक खेले हैं जिसमें मुंबई ने 21 मैच जीते हैं जबकि कॉलकाता 6 मैच में अपने नाम कर पाई है मुंबई के पास मौका है कि केकियार को इस मैच में हराकरवर जीत का चौका लगा सके केक्यार के खिलाफ खेले गए अपने पिछले तीन मुकाबलों में मुंबई ने जीत हासिल की है 2020 में दुबई में खेले गए आईपेल के दोनों मुकाबलों में मुंबई ने केक्यार को मात दी थी जबकि 2019 में मुंबई ने केक्यार को अपने घर्यानी की वानखेडे स्टेडियम में हराया था अगर मुंबई आज का मुकाबला जीतती है तो जीत का चौका लगा देगी इस IPL की बात करें तो मुंबई को अपने पहले मुकाबले में रॉयल जैलेंजर्स बैंगलोर के हाथो दो विकेड से हार का सामना करना पड़ा था तो वहीं केक्यार ने अपने पहले मुकाबले में जीत के साथ होसले बुलंद कर लिये केक्यार ने हैतराबाद के खिलाफ खेले गए मुकाबले में 10 रन से जीत हासिल की थी टीम की बात करें तो केक्यार का टॉप ओडर शांदार बल्ले बाजी कर रहा है थादराबाद के खिलाफ ओपनर नितीश राना और राहुल त्रिपाठी ने जबरदस्त अर्दशत की ये पारियां खेली थी जिसकी वज़े से केक्यार को जीत मिली मिडल ओडर में टीम में दिनेश कारतिक आंदरे रसल और ओएन मौर्गन हैं जो बड़ी हिट्स लगाने में माहिर हैं आंदरे रसल और ओएन मौर्गन ऐसे वल्लेवाज हैं जो अकेले दंबे मैच का रुप बदल सकते हैं लेकिन मुंबई की गेंडबाजी भी कुछ कम नहीं है मुंबई में ट्रेंढ बोल्ट और जस्पीत भूमरा के साथ मार्को जेसन गेंडबाजी समाल सकते हैं जो KKR के लिए बड़ा खत्रा सा भी तो सकते हैं KKR के लिए मुकाबला बिल्कुल आसान नहीं होने वाला है गेलबाजी में केक्यार के पास पैट कमिन्स, प्रसेद कृष्णा और वरुन चकरवर्ती है जबकि मुंबई की तरफ से खेलने वाले हर्बजन सिंग इस बार केक्यार में है मुंबई की बात करें तो मुंबई के बल्लेबाज पहले मुकाबले में पूरी तरह से फ्लॉप रहे ओपनर क्रिस लिंड ने अच्छी बल्लेबाजी की लेकिन इसके अलावा मिडल ओडर पूरी तरह से फेल रहा मुंबई की टीम चाहेगी कि इस मैच में जीत कर वापसी करे मुंबई में बिग हिटर्स, पोलाड और पांडिया बर्दर्स भी रन नहीं बना सके जिसके चलते पहले मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा चेननाई के मैदान की रिपोर्ट है कि RCB चेस करते हुए जीती है जबकि KKR ने डिफेंड करते हुए मैच जीता है ऐसे में यह मुकाबला रोमान चक होने वाला है मैच शाम साड़े साथ बजे से चेननाई के चेपक स्टेडियम में खेला जाएगा आईपेल से जुड़ी हर अपडेट्स के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब करना ना भूले वीडियो को लाइक और शेयर भी करें वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट कर जरूर बताएं सब्सक्राइब नाव और प्रेस तब बेल आइकन नवर मिस अपडेट